हेलो फ्रेंट्स वाइट यान्याट कटिंग एंट स्टीचिंग चैनल में आपका स्वागत है चलिए आज आपको मैं बाजू का बहुत ही सींपल डिजैन बना के दिखाऊंगी कैसे बिनाया जाता है तो चलिए उसके लिए हम अपने वीडियो को सुरू करते हैं तो उसके लि करेंगे और हम यहां इसमें फ्रिल्स डालेंगे यान कि छोटी-छोटी प्लेट्स रूप करेंगे हम इसमें इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा कपडा उठाएंगे और यहां इसके उपर से अपनी सिलाई लगाएगे इस तरह से से अपनी सिलाई लगानी है तो चलेए मैं एक बार यह सारी बार अपनी सिलाई लगा लेती हैं इसी तरह से तो यह देखे फ्रेंट्स यह मैंने अपनी फ्रिल्स को इस तरह से इसके उपर सिलाई लगा ली है ठीक है चलिए अब मैं आपको इसको अपनी जो बाजू है उसके उपर लगा के दिखाते हूं कि कि इस तरह से हमने उसके उपर स्टेज करना है हां तो फ्रेंड्स यह देखिए अब जो हमारी बाजू है वो वाइट कलर की है और उसके अंदर जो कढ़ाई हमारी वो पिंक कलर इस तरह से घाजरी-घाजरी कलर की है तो इस तरह से मैंने एक पट्टी ली है और इसके हम पाइपिन निकालेंगे तो वह हम कैसे लगाएंगे वो देखे मापको दिखा रही हूं सबसे पहले हम क्या करेंगे इस पाइपिन को हम इस इस तरह से ठीक है अगर आप लोगों के पास बनी बनाई पाइपिन हो तो आप वह भी लगा सकते हैं इसके अंदर लेकिन मैंने इस कपड़े के पाइपिन लगा लेती हूं यह देखिए इस तरह से मैं इस लाई लगा लेती हूं यह देखिए यह मैंने इस लाई लगा लि फ्रिल्स लगाई थी, अब हम उनको इनके उपर इस तरह से टैज करेंगे, यह हमारा सीधा हिस्सा है, सीधे हिस्से के हम उपर हम इस तरह से रखेंगे, हम इसके उपर सिलाई लगाएंगे, इस तरह से, जहां हमने पाइपिन के उपर वाली सिलाई लगाई थी, वहीं उसी के ओपर सी हमने ये वाली सिलई लगाने हैं उससे记is तो चलिए मैं इस वाले लगा लेती हूं मैंने ये इसके ओपर लगा लिए है और एक्सट्राकी है जो एक्ष्ट्रा फ्रेल्स है उनको हम गठ청 करके बहार निकाल देंगे इस तरह से अब इसके बाद देखे दिखाती हूं यह देखे इस तरह से जो हमने यह पाइबें लगाई थी यह इस तरह से हमारी यहां पर दिखाई देगी और यह अंदर का कपड़ा था हम इसको यहां ओपर की साइड इस तरह से रखेंगे और इसके उपर से हम सिलाई लगाएंगे बि जो इस साइड यह हमारा वाइट कपड़ा है इसके उपर से हमने स्लाई लगानी है और इस कपड़े को ब्राबर करते हुए जाएंगे तो मैं अपनी स्लाई को एक बार कंप्लेट कर लेती हूँ मैंने इस स्लाई को भी कंप्लेट कर लिया है यह दिखे जो हमारी फ्रिल्स है वह कितने अच्छे से लग चुकी है यहाँ पर हमने इस बाजू के आगे अपनी स्लेव के अंदर लगा दिया है ठीक है जो बाजू की फिटिंग का निसान है स्लाई है वह हम लगाएंगे और उस करने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा इसका है यह हमारा जो जैन है यह तो यह हमारी पाजू का डिजैन बन के तयार हो चुका है आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक्यू